Hello everyone, this is Saurabh Kumar, CAO and Physics Mentor at Vidyamandir Classes. Welcome to 90 days challenge. और अब ये चैलेंज ख़त्म होने आ रहा है क्योंकि JEE Main जनवरी अटेम्प्ट अब आने वाला है और एक्शन चारों तरफ तेज़ हो गया है। तो आज के 90 डेज चैलेंज में, जैसा मैंने आपको अपने फिजिक्स टिप्स वाले वीडियो में भी बताया था कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हम ले रहे हैं और वन शॉट भी आ रहे हैं इन चैप्टर्स के, बट आज हम ले रहे हैं हीट एंड thermodynamics, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट जो है चैप्टर है और जिससे क्वेश्चंस खूब सारे आते हैं। मैंने पहले आपको कैलोरीमेट्री करके दिखाया है जिसमें कि सारे इंपॉर्टेंट concepts कैलोरीमेट्री के हैं जिससे क्वेश्चन आ रहे हैं कंटिन्यूसली। आज हम thermodynamics की बात कर रहे हैं और एक मैंने ऐसा क्वेश्चन चूज किया है जिसके थ्रू आपके बहुत सारे concepts एक साथ क्लियर होने जा रहे हैं। आइए देखते हैं उस क्वेश्चन को और सॉल्व करते हैं Step by step. आपका खुद मन है अगर सॉल्व करने का तो आप क्वेश्चन को पॉज करके, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए जिससे कि आप और लोगों की भी हेल्प कर सकें। चलिए आइए देखते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। कह रहे हैं कि one mole of an ideal monoatomic gas. अब देखिए हमने कह दिया वन मोल, यानी एन जो हो गया हमारा वो वन हो गया। फिर दूसरी इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट क्या दिया है, मोनोएटॉमिक गैस। मोनोएटॉमिक गैस यानी डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गई हमारी थ्री, डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गई हमारी थ्री, है ना। तो जिससे कि आप गामा, सीपी, सीवी सब निकाल सकते हैं ना। ये सारा आपने पढ़ा हुआ होगा, है ना, कि गामा कैसे निकालते हैं, सीपी कैसे निकालते हैं, सीवी कैसे निकालते हैं, so on and so forth, है ना। डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री हो गई। तो सभी लोग शायद जानते हैं, हमें मुझे को लगता है कि सीवी जो होता है वो एफ बाई टू आर होता है और सीपी जो होगा वो two plus F by two R हो जाएगा और गामा जो हो जाएगा वो two plus F by F हो जाएगा। यानी यहाँ पे डिग्री ऑफ, मैंने इसको भी आपको रिव्यू कर दिया कि डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री है तो हमारे पास सारे डेटा जो हैं वो आ गए हैं। और थोड़ा सा क्वेश्चन जो है, हाँ वैसे तो क्या ही ईजी होगा, बट हाँ वन मोल देने से थोड़ी सी कैलकुलेशन तो बेनिफिट दे ही जाती है। क्या क्या चीज़ें कैलकुलेट करवा रहे हैं हम आपसे? Work done by the gas, cyclic process में वर्क डन बतवा रहे हैं। दूसरा heat rejected by the gas in the path C A, heat rejected का कैलकुलेशन करवा रहे हैं। Heat absorbed by the gas in path A B, हीट रिजेक्टेड करवा लिया कैलकुलेट, हीट एब्जॉर्ब्ड करवा लिया, वर्क डन बनवा दिया, and heat absorbed by the gas in path BC. क्या डिफरेंस है इसमें बताता हूं क्यों इसको मैंने लिया है। Fourth, maximum temperature attained by the gas during the cycle. बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं और मेरे से आके पूछते रहते हैं कि मैक्सिमम टेम्परेचर निकालने का सर कोई ऐसा तरीका बता दो जो हर जगह काम करता हो। तो वो तरीका भी आज मैं आपको बता रहा हूं कि साइक्लिक प्रोसेस में या किसी भी प्रोसेस में मैक्सिमम टेम्परेचर निकालने का तरीका क्या होता है। आइए इस इंडिकेटर डायग्राम को देखते हैं। जो इंडिकेटर डायग्राम यहां पर बना हुआ है ये हमें क्या-क्या जानकारी दे रहा है। ए से बी, सब लोग देखिए, ए से बी जो है आइसोकोरिक प्रोसेस हो गया है। सब लोग देख सकते हैं कि वी नॉट वॉल्यूम कांस्टेंट है, ए से बी जो है वो आइसोकोरिक प्रोसेस है। सी से ए जो है आइसोबारिक प्रोसेस है, प्रेशर पी नॉट वहां पर कांस्टेंट है। ठीक है, तो दो प्रोसेस तो आइडेंटिफाइड हैं, एक आइसोकोरिक है और एक आइसोबारिक है। बी से लेके सी तक का प्रोसेस जो है अनआइडेंटिफाइड प्रोसेस है, डिफरेंट प्रोसेस है, जिसको कोई भी रिलेशन आप अभी नहीं देख सकते, नहीं जस्टिफाई कर सकते। इसीलिए जो सी वाला पार्ट है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसके अंदर हमने आपसे पूछा है कि heat absorb by the gas in the path B to C, है ना। क्योंकि अगर आइसोकोरिक आइसोबारिक होता है तो, तो सिंपल है, आप फॉर्मूला लगा के कर सकते हो। लेकिन यहां पर जो है जब प्रोसेस आइडेंटिफाइड नहीं है, ऐसे केस में क्या कैसे हीट एब्जॉर्ब्ड या रिजेक्टेड निकालना होगा। और इसी में ही हमने आपसे आगे की जो बहुत इंपॉर्टेंट बात करी है, मैक्सिमम टेम्परेचर निकालने की बात भी की है। चलिए आइए एक एक करके इसको फटाफट हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं। सबसे पहली चीज work done by the gas. सब लोग जानते होंगे कि साइक्लिक प्रोसेस में work done is area enclosed by the cycle. ये जरूर ध्यान रखिए कि साइक्लिक प्रोसेस के अंदर वर्क डन जो होता है वो क्या होता है, एरिया अंडर द कर्व. तो W cycle is equal to area enclosed. ठीक है, इन जनरल वैसे क्या होता है बेटा, अगर कोई नहीं है तो, तो इन जनरल आप कहते हो कि work done is area under PV graph and the volume axis, but cycle के केस में it is the area enclosed by the cycle. ठीक है, thermodynamics रिवाइज भी करता जा रहा हूं साथ साथ, देख रहे हैं आप। तो अब हमारा जो इसमें वर्क डन देखना है तो देखिए कि कैसा था हमारा ये साइक्लिक प्रोसेस था। ये ट्रायंगल है तो हाफ बेस इंटू हाइट हो जाएगा। बेस हमारा कितना हो जाएगा, two V naught minus V naught, और हाई नॉट हाइट कितनी हो जाएगी, three P naught minus P naught, है ना। ये हाइट हो गई तो हाफ बेस इंटू हाइट, तो हाफ बेस इंटू हाइट। ठीक है, अब इसका जो वैल्यू आ गया वो half V naught into two P naught, यानी पी नॉट वी नॉट आ गया, दो बार टाइप हो गया है तो इसको नहीं मानते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो ये हो गया पी नॉट वी नॉट। तो ये एक वर्क डन आ गया हमारे पास जो हो गया पी नॉट वी नॉट, और ये शायद इस क्वेश्चन का सबसे इजी सबसे सरल पार्ट भी था। कॉन्सेप्ट रिवीजन की बात करी तो दो बात कर ली हमने, डब्ल्यू साइकिल एरिया एनक्लोज हो गया। In general work done is integral PdV, यानी In general, but cycle के केस में जो है आ, क्या होता है, area enclosed by the cycle, और वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का भी फंडा होता है, ठीक है, तो वो भी चलो अभी डिस्कस करते हैं। आगे चलते हैं, heat rejected in the path C A, ठीक है, सी से ए। अब देखिए जरा ध्यान से, सी से ए जो था हमारा कौन सा प्रोसेस है, आइसोबारिक प्रोसेस है। सी से ए कौन सा प्रोसेस है, आइसोबारिक प्रोसेस है, इसलिए हमने कौन सा फॉर्मूला लगा दिया, एनसीपी डेल्टा टी, क्योंकि सी ए क्या है, आइसोबारिक है, है ना। सबसे पहले इंडिकेटर डायग्राम में आपको यही पढ़ना है कि कितने प्रोसेसेस आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो, ठीक है। तो N into C P, C से A तो यानी T C minus T A, mole one हो गया, degree of freedom, C P two plus F by two, तो कितनी हो गई three plus two by two यानी फाइव बाई टू इंटू अब टी सी और टी, टी ए है ना, तो हमें नहीं पता है टेम्परेचर क्योंकि हमें पीवी ग्राफ दिया हुआ है, बट हम लोग क्या यूज करेंगे, PV is equal to nRT use करेंगे, और एन वन है तो यानी टी मेरा हो गया PV upon R, N one है तो मेरा टी क्या हो गया, पीवी अपॉन आर, यानी अगर मुझे टी सी लिखना है तो मैं कह रहा हूं pressure at C into volume at C divided by R, और अगर मुझे टेम्परेचर एट में ए लिखना है तो मैं लिख रहा हूं pressure at A into volume at A divided by R, ठीक है। तो इस चीज़ों को मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया और ये मेरी वैल्यू जो आ गई वो five by two P naught V naught आ गई, और ये क्या है, ये हीट रिजेक्टेड है। अब heat absorbed in the path A B, ठीक है, तो अब ए बी पे आ जाते हैं। ए से बी कैसा प्रोसेस है, आइसोकोरिक प्रोसेस है, तो ये एनसीपी नहीं होगा, ये एनसीवी होगा, ठीक है। तो ये NCV TB minus T A, CV कितना होता है एफ बाई टू are, तो three by two R into T B, T B वही हो जाएगा आ, जो हमने टी ए तो निकल रखा है, टी बी क्या हो जाएगा, टी बी हो जाएगा pressure at B into volume at B divided by R, ठीक है। इसको फीड कर दिया और ये आ गया हमारा three P naught V naught, और ये हीट एब्जॉर्ब्ड है। वो क्या थी, हीट रिजेक्टेड थी, ये हीट एब्जॉर्ब्ड है। मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इसका यूज अगले पार्ट में मैं करने जा रहा हूं। हीट रिजेक्टेड मेरी आ गई five by two, heat absorbed आ गई मेरी three P naught V naught, और वर्क डन था मेरा पी नॉट वी नॉट, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले। तो ये देखिए, ये हर पार्ट एक क्वेश्चन है।
ये दो क्वेश्चन हैं जो JEE Main में आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। पहला वाला अपने आप में एक क्वेश्चन था। थर्ड में आते हैं फॉर साइकिल ए बी, है ना। अब हमसे जो क्वेश्चन थर्ड पार्ट में क्या पूछ रहा था, the net heat absorbed by the gas in the path B C, ठीक है, बी से सी तक के लिए। अब आप देखिए, अगर आप फर्स्ट लॉ लिखते हैं किसके लिए, पूरी साइकिल के लिए, तो पूरी साइकिल के लिए चेंज इन इंटरनल एनर्जी हमेशा जीरो होती है। पूरी साइकिल के लिए चेंज इन इंटरनल एनर्जी हमेशा जीरो होती है। तो आप अगर लिखते हैं Q is equal to W plus delta U, तो for cycle delta U for a cycle will always be zero, क्योंकि इनिशियल और फाइनल पॉइंट जो होंगे वो हमेशा सेम होंगे। तो साइकिल के लिए फर्स्ट लॉ क्या होती है, Q is equal to W। तो बहुत सारे रिवीजन हमारा thermodynamics का हो रहा है अगर आप इस क्वेश्चन के थ्रू देखेंगे तो। अब हमने कह दिया कि heat supplied is equal to work done by the gas, ये साइकिल के लिए हो गया। ये किसके लिए होगा, साइकिल के लिए होगा, हमेशा नहीं होगा, साइकिल के लिए होगा। अब यहां पे माइनस साइन लगाया गया। साइकिल में क्या क्या था, साइकिल में देखेंगे, सॉरी साइकिल में अगर हम देखेंगे तो क्या क्या है कि ए से बी, बी से सी और सी से ए। तो ए से बी का कैलकुलेशन कर चुके हैं, सी से ए का कैलकुलेशन कर चुके हैं, बी से सी का कैलकुलेशन बचा हुआ है, है ना। तो हमने यहां पर जो किया वो क्या किया, ए से बी, ए से सी और बी से सी बचा हुआ है, is equal to work done. Work done हमने कितना निकाला था, पी नॉट वी नॉट. अब रिजेक्टेड और एब्जॉर्ब की बात थी हीट की, तो वो माइनस आ गया है इसलिए यहां पर, और यहां पर प्लस है, ठीक है। तो हीट सप्लाइड अब इसको सॉल्व कर लेंगे और ये जो हमारा आ जाएगा यहां पर वो कितना आ जाएगा, is equal to P naught V naught by two आ जाएगा। यहां पर कितना आ जाएगा, P naught V naught by two आ जाएगा, ठीक है। अब आप इसको देख लीजिए कि इसको देखिए, ये आपने करा, ये ऐड कर दिया, प्लस ये आपने बेसिकली क्या किया है यहाँ पे, अगर मैं आप मेरे से पूछो तो मैंने इसको ऐसे लिख ही देता हूँ। हमारी साइकिल ए से बी से सी जा रही है ना, ए से बी से सी जा रही है, तो W A B Q A B plus Q B C plus Q C A is equal to W, ये हमने लिखा है और इसकी हमने वैल्यूज प्लेस कर दी हैं। क्यू बी सी मैंने निकाला निकाला वो रह गया और वर्क डन हमारा इतना है। इसको सॉल्व करने के बाद क्यू ऑफ बी सी की value P naught V naught by two आ जा रही है। ये हो गया बात उसकी जिस प्रोसेस को हमने आइडेंटिफाई अभी तक नहीं किया था वो किस टाइप का प्रोसेस है, ठीक है। ऑब्वियसली वो स्टैंडर्ड प्रोसेसेस के अंदर नहीं लाई करता है। अब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आती है कि मैक्सिमम टेम्परेचर कैसे निकालेंगे। कभी भी आपको मैक्सिमम टेम्परेचर निकालना हो तो आप पहले तो समझ जाइए कि जब मैक्सिमम की बात कर रहे हैं तो कैलकुलस का मैक्सिमा मिनिमा पिक्चर में आएगा।
अब बी से सी तक का जो प्रोसेस है वो एक ऐसी लाइन है जो स्टैंडर्ड प्रोसेस नहीं है, ना तो आइसोबारिक है, ना आइसोकोरिक है, ना एडियाबेटिक है, ना आइसोथर्मल है, डिफरेंट सा है। उस लाइन की इक्वेशन लिख लेते हैं। तो लाइन की इक्वेशन लिखने के लिए हमने क्या यूज किया, y is equal to m x plus c type की लाइन वो होगी, और y यहाँ पर p है और x हमारे पास जो है वो v है, तो वो लाइन हमारी हो गई p is equal to k v plus k dash, है ना। एक और इंपॉर्टेंट चीज आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो लाइन है B से लेके C तक की, इसका स्लोप जो होगा देखिए वो कैसा होगा, m जो होगा वो नेगेटिव होगा, क्योंकि ऑब्ट्यूज एंगल बना रही है, है ना। ये भी थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है कि जब आप इक्वेशन फाइनली आ रही है तो आप सही है कि नहीं ये भी चेक कर सकते हैं। और ये पॉइंट नंबर बी से भी पास हो रही है और ये पॉइंट नंबर सी से भी पास हो रही है। तो जो y is equal to m x plus c आप बनाएंगे वो इन दोनों कोऑर्डिनेट्स, ये दोनों कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो इसको क्या करने चाहिए, सेटिस्फाई करने चाहिए। तो बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, बी के कोऑर्डिनेट्स हो गए v naught comma three p naught, और सी के कोऑर्डिनेट्स हो गए two v naught comma p naught. ये इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए, एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स है ना, या पी वी कोऑर्डिनेट्स। अब हमने इसका इक्वेशन बना लिया। अब हमने बी को सेटिस्फाई करा दिया, उसके कोऑर्डिनेट्स रख दिए, और सी को सेटिस्फाई करा दिया, उसके कोऑर्डिनेट्स रख दिए, इन दोनों को सॉल्व कर दिया तो हमारे पास ये आ गया। और आप देखिए कि स्लोप जो आया नेगेटिव आ गया, है ना, जो मैंने आपको बताया था कि स्लोप नेगेटिव होना चाहिए, ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा है, स्लोप नेगेटिव आ गया minus two V, two P naught by V naught, और इंटरसेप्ट की वैल्यू आ गई फाइव पी नॉट. वो भी समझा सकते हैं, बट ठीक है, उससे ज़्यादा की भी जरूरत है नहीं। तो बी से लेकर सी तक की इक्वेशन जो बन गई वो ये बन गई, P is equal to minus two P naught V naught into V plus five P naught, है ना। अब हम P V is equal to R T से इसको लगा देते हैं और इसको हमने टेम्परेचर के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। P V is equal to R T के से हमने इसको टेम्परेचर के टर्म्स में रिफॉर्म कर दिया, ठीक है। तो हमने क्या करा, पी को क्या लिख दिया, आर टी बाई वी लिख दिया और कुछ नहीं किया, और इसको हमने टेम्परेचर के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर दिया। और मैक्सिमा के लिए D T by D V को क्या करा, जीरो कर दिया। मैक्सिमम के लिए D T by D V को जीरो कर दिया, D Y by D X zero होगा मैक्सिमम के लिए। उससे हमें वॉल्यूम पता चल गई कि किस वॉल्यूम पर जो है टेम्परेचर मैक्सिमम आ रहा है, वो वॉल्यूम क्या है, वो वॉल्यूम हमारी आ गई five by four V naught, वो वॉल्यूम आ गई हमारी five by four V naught, ठीक है। उस वॉल्यूम को हमने उस टेम्परेचर की, जो ये वाला टेम्परेचर का एक्सप्रेशन है इसमें ले जाके सब्स्टिट्यूट कर दिया, ये फाइनल हमारा आंसर आ गया। टी मैक्स जो आ गया वो आ गया twenty five P naught V naught divided by eight R, ठीक है। तो ये जनरल बात हो गई कि कोई भी जेनरिक जब आपको कहा जाए कि बताइए मैक्सिमम टेम्परेचर क्या है, तो जो भी आपको अगर एक लाइन दी हुई है उसकी इक्वेशन लिख लीजिए और उस इक्वेशन को टेम्परेचर के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर दीजिए। और वो अगर T as a function of V है, ऐसे समझिए क्योंकि कैलकुलस की बात थोड़ी सी लेके आनी पड़ेगी, अगर T as a function of V है तो dt by D V zero करना होगा। और मान लीजिए कोई आप क्वेश्चन कर रहे हैं जहां पे T is a function of P, तो आपको फिर dt by D P को जो है वो जीरो करना पड़ेगा। अब आप एक क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हैं यहाँ पर कि सर ये बताइए कि आपने BC लाइन ही क्यों चूज करी, AB और, अ, BC, AB और AC क्यों नहीं चूज करी इसकी इक्वेशन लिखने के लिए। ये मुद्दा सबके दिमाग में आ सकता है। आइए देखते हैं कि मैंने क्यों नहीं उसको चूज किया। अब देखिए कि हम ये सब लोग, हम सब लोग ये बात जानते हैं कि T जो होगा वो होगा PV by R। तो जहां प्रेशर और वॉल्यूम का मल्टीपल मैक्सिमम होगा वहीं टेम्परेचर भी मैक्सिमम होगा, क्योंकि आर तो कांस्टेंट है। अब यहां पे देखिए, यहां पे प्रेशर मिनिमम है, मतलब एक ही प्रेशर जा रहा है, यहां पे वॉल्यूम एक सी जा रही है। तो यही लाइन है ना जहां पे प्रेशर और वॉल्यूम दोनों ही बढ़ रहे हैं, है ना, यही एक लाइन है जहां पे प्रेशर और वॉल्यूम दोनों बढ़ रहे हैं, तो इसलिए इसी वाली लाइन को चूज करना होगा, ठीक है। तो इस वाली लाइन को हमने चूज किया और इसलिए इस पे हमने जो है वो इक्वेशन बनाई और लगाई और हमें टी मैक्स की वैल्यू जो मिल गई वो ये मिल गई। तो इस एक क्वेश्चन के थ्रू हमने कम से कम 7 से 8 क्वेश्चन किए और बहुत सारे concepts मैंने thermodynamics के आपको इस क्वेश्चन के थ्रू रिवाइज कराने की का प्रयास भी किया, ठीक है। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए। अगर अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और हमें बताइए कि कौन से और टॉपिक्स आप चाहते हैं अपने JEE Main में सफल होने के लिए। Good bye for now and wish you all the best for your JEE Mains.